तरीके से जो है फाइंड आउट करते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें हमने सीख ली और हमने ये बताया था कि भाई national income को फाइंड करने के तीन तरीके के मेथड होते हैं। एक होता है प्रोडक्ट मेथड, जिसको वैल्यू एडेड मेथड भी कहते हैं, वो हम तो पढ़ चुके हैं। एक होता है income method और एक होता है एक्सपेंडिचर मेथड। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं income method की बात करने जा रहे हैं कि income method से जो है national income को किस तरीके से फाइंड आउट जो है किया जाता है। तो आज हम income method का पूरा का पूरा पूरा का पूरा थ्योरेटिकल समझने जा रहे हैं, तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे कि इसके अंदर पहले क्या निकलता है, फिर क्या निकलेगा और किस तरीके से उसको कन्वर्ट किया जाएगा राष्ट्रीय आय को, national income को फाइंड आउट करने के लिए। देखिए, जैसे मैंने आपको बताया जैसे मैंने आपको बताया कि भाई प्रोडक्ट मेथड के अंदर आपके पास जो टूल होता है, प्रोडक्ट मेथड के अंदर आपके पास जो टूल होता है वो होता है जीडीपी एट एमपी। एक बारी आपने एक बारी आपने जीडीपी एट एमपी अगर निकाल दिया तो उसके बाद जो है आप कुछ भी आप कुछ भी जो है निकाल सकते हो। आपका जो टूल है वो है वो है जीडीपी एट एमपी प्रोडक्ट विधि प्रोडक्ट मेथड के अंदर। अब आपको समझना है income method. income method में आप सबसे पहले क्या निकालेंगे, यहाँ पे आपके पास जो टूल है वो क्या है। तो मैंने आपको पहले बताया भाई यहाँ सबसे पहले निकलता है डोमेस्टिक, उसके बाद डोमेस्टिक को कन्वर्ट किया जाता है नेशनल के अंदर। पहले डोमेस्टिक ही निकलेगा, चाहे आप तीनों में से चाहे आप तीनों में से कोई सा भी मेथड कर रहे हो। प्रोडक्ट मेथड के अंदर जो डोमेस्टिक होता है उसको जीडीपी एट एमपी कहते हैं। और अगर आपको याद हो, अब हम कर रहे हैं income method, तो अब हम इनकम की बात करेंगे केवल। तो income method के अंदर मैंने आपको दो चीज़ें बताई थी कि भाई ये जो होता है ये होती है डोमेस्टिक इनकम और ये जो होता है ये होती है national income. तो रुद्र मेरे को बताएगा कि आठ वर्ड पढ़ाए थे इनकम, आठ वर्ड मैंने आपको पढ़ाए थे, उसमें से कौन सा वर्ड जो है वो डोमेस्टिक इनकम होता है। अगर वो आपसे कह रहा है क्वेश्चन में कि फाइंड,
NDP at F
हाँ जी आपको मैंने ये बताया था। और national income को क्या कहते हैं?
NNP at F
हाँ जी, आपको मैंने ये बताया था कि भाई कि भाई अगर आपको डोमेस्टिक इनकम अगर फाइंड आउट करनी है तो आपको एनडीपी एट एफसी निकालना पड़ेगा, और national income अगर फाइंड आउट करनी है तो एनएनपी एट एफसी करना पड़ेगा। तो अब हम जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं income method की। बेटा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, income method और एक्सपेंडिचर मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कंपलसरी क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर आता ही आता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे income method के अंदर, सबसे पहले income method के अंदर हम जो है, हम जो है डोमेस्टिक इनकम को फाइंड आउट करेंगे और डोमेस्टिक इनकम के बाद ए हमारा टूल है, उसके बाद वो कुछ भी बोले, चाहे वो national income बोले, चाहे वो national income बोले या कोई भी अदर एलिमेंट बोले, या कोई भी अदर एलिमेंट बोले फाइंड आउट करने के लिए, वो हम कन्वर्जन करके फाइंड आउट कर लेंगे। हमारा जो मेन मुद्दा है यहाँ पे वो है एनडीपी एट एफसी। आपको income method के अंदर सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है, आपको income method के अंदर सबसे पहले जो फाइंड आउट करना है वो है एनडीपी एट एफसी, मतलब कि डोमेस्टिक इनकम। क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे डोमेस्टिक इनकम जो है वो किस तरीके से फाइंड आउट होती है। बेटा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आपको सुनना है क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन है वो थ्योरेटिकल भी आता है और न्यूमेरिकल तो आएगा ही आएगा। थ्योरेटिकल कैसे आता है, जैसे कि, जैसे कि इसके एनडीपी एट एफसी को निकालना है अगर आपको income method के अंदर, आपको तीन कंपोनेंट चाहिए इसके लिए। सबसे पहला जो कंपोनेंट होता है इसके अंदर वो होता है आपका, वो होता है आपका कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। ये होता है इसके अंदर सबसे पहला कंपोनेंट कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। दूसरा जो इसके अंदर होता है वो होता है ऑपरेटिंग सरप्लस, ऑपरेटिंग सरप्लस। और तीसरा जो होता है इसके अंदर वो होता है mixed income, mixed income of self employed. ये मेरे को जो है mixed income of self employed. अगर मेरे को income method से, अगर मेरे को income method से क्वेश्चन को करना है तो मैं सबसे पहले एनडीपी एट एफसी को फाइंड आउट करूंगा। जैसे प्रोडक्ट मेथड के अंदर क्या था कि भाई मैं जीवीए निकालूंगा सबसे पहले, value of output minus intermediate, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या निकालूंगा, यहाँ पे मैं सबसे पहले निकालूंगा एनडीपी एट एफसी, जिसके लिए मुझे तीन कंपोनेंट चाहिए। कौन कौन से? सबसे पहला मुझे चाहिए कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, दूसरा मुझे चाहिए ऑपरेटिंग सरप्लस और तीसरा मुझे चाहिए मिक्स्ड इनकम, ठीक है। इन तीनों कंपोनेंटों को मैं जोड़ दूंगा तो मेरा क्या है एनडीपी एट एफसी आ जाएगा। लाइक मान लीजिए, मान लीजिए ये दे रखा है 200, ये दे रखा है 300 और ये दे रखा है 400, तो मेरा एनडीपी एट एफसी कितना आ जाएगा? अगर मेरा एनडीपी एट एफसी ये आ जाएगा 1000 रुपीज़, मेरा एनडीपी एट एफसी आ जाएगा। मैंने क्या करा, सॉरी 900 रुपये आ जाएगा, 900 रुपये आ जाएगा मेरा एनडीपी एट एफसी, ठीक है जी। अच्छा, लेकिन ये तो अगर मेरे को सीधा दे रखे हो तीनों कंपोनेंट तब तो ठीक है, तब तो बहुत अच्छी बात है, तब तो हलवा बना हुआ है, सीधा खाना है। कंपनसेशन एम्प्लॉय सीधा दे रखा है, ऑपरेटिंग सरप्लस सीधा दे रखा है, मिक्स्ड इनकम सीधा दे रखी है, तो मैंने पुट कर दिया और एनडीपी एट एफसी आ गया। लेकिन हमारी किस्मत इतनी अच्छी नहीं है कि आपको ये तीनों कंपोनेंट जो हैं ये आपको सीधा सीधा दे। ये तीनों कंपोनेंट आपको सीधे सीधे जो है, सीधे सीधे जो है नहीं मिलने वाले हैं। हमें एक एक कंपोनेंट पे कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, उसको फाइंड आउट करना पड़ेगा और तब जाके एनडीपी एट एफसी निकलेगा। ठीक है, ये जो ये बेटा थ्योरेटिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, वो ऐसे पूछ लेता है कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय क्या होता है, इसके कंपोनेंट बताइए, ऑपरेटिंग सरप्लस क्या होता है, इसके कंपोनेंट बताइए, और मिक्स्ड इनकम क्या होती है। वन मार्क्स में ये आई हुई है मिक्स्ड इनकम, और ये तीनों और ये दोनों थ्री थ्री मार्क्स के अंदर थ्योरेटिकल में भी हज़ार बारी रिपीटेड क्वेश्चन है पूछे गए हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय की। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, सबसे पहली बात तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय सबसे पहली बात तो होता क्या है, पहले तो हम इसकी बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं कि अगर ये आपको गिवन ना हो तो मैं कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय को किस तरीके से फाइंड आउट जो है कर सकता हूँ। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय का पहले मतलब समझेंगे बेटा, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे। एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर दो बंदे होते हैं, पहला जो बंदा होता है वो होता है एम्प्लॉय और दूसरा जो बंदा होता है वो होता है एम्प्लॉयर। ठीक है, एम्प्लॉयर कौन होता है? एम्प्लॉयर होता है मालिक, और एम्प्लॉय कौन होता है? एम्प्लॉय होता है काम करने वाला कर्मचारी जो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम कर रहा है। So what is compensation of employee? Compensation of employee का मतलब है कि एक एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को काम के बदले में क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कराई, it's called compensation of employee. क्या बोला मैंने? एक एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को क्या-क्या दिया, मैं यहाँ लिख देता हूँ हिंदी में ताकि आपको याद रहे। क्या बोला मैंने? एक एम्प्लॉयर ने एक एम्प्लॉय को, एम्प्लॉयर ही तो देगा एम्प्लॉय को, एक एम्प्लॉयर ने एक एम्प्लॉय को उसकी सर्विस के बदले में, उसकी सर्विस के बदले में, उसकी सर्विस के बदले में क्या क्या दिया, क्या क्या दिया, वो क्या कहलाता है? वो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय कहलाता है। वो क्या कहलाता है? वो आपका कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय कहलाता है। ठीक है, तो अगर ये मेरे को, अगर ये मेरे को सीधा नहीं दे रखा तो मैं क्या करूँगा, मेरे को कौन-कौन से कंपोनेंट दे रखे होंगे कि मैं कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय को फाइंड आउट कर सकूं। बेटा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे इसको कि अगर मेरे को कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय गिवन नहीं है तो मुझे किस किस कंपोनेंट को, किस किस कंपोनेंट को ऐड करना पड़ेगा। अगर आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय गिवन नहीं है तो बेटा इसके चार कंपोनेंट होते हैं, आपको क्या करना है, इन चारों कंपोनेंट को ऐड कर देना है। ठीक है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय होता क्या है ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो सबसे पहला जो होता है बेटा, जो एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को देता है उसके सर्विस के बदले में, उसको हम कहते हैं wages and salary. Wages and salary in cash. सबसे पहली चीज़ जो मिलती है एक एम्प्लॉयर, एक एम्प्लॉयर एक अपने एम्प्लॉय को जो सबसे पहली चीज़ देता है वो है वेजेस एंड सैलरी, ये इसके अंदर जोड़ देंगे। दूसरा आपको क्या दे रखा होगा, दूसरा आपको जो दे रखा होगा इसको हम कहते हैं payment in kind. Payment in kind का मतलब क्या होता है, सैलरी के अलावा आपका जो एम्प्लॉयर है, जो अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी कंपनियां होती है, वो बेटा कई सारी चीज़ें अपने एम्प्लॉय को देती है। जैसे कौन कौन सी चीज़ें होती है, एक चीज़ होती है बेटा H R A. H R A का मतलब क्या होता है, हाउस रेंट अलाउंस। एक होता है R F A, rent free allowance, मतलब कि या तो रहने के लिए घर ही दे देती है ऑर्गेनाइजेशन, एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को रहने के लिए घर ही दे देता है, ठीक है, या, या बेटा अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी एम एन सीज कंपनियां क्या जो होती हैं वो हर महीने अपने एम्प्लॉय को क्या करती है, किराया देती हैं कि लो जहाँ पे मन है वहाँ पे रह लीजिए। तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हाउस रेंट अलाउंस, ठीक है, और इसको कहते हैं रेंट फ्री अलाउंस। या तो घर दे रही है या किराया दे रही है कि जहाँ मर्जी रहिए। और भी ऐसी कई सारी फैसिलिटीज़ हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनियां अपने एम्प्लॉयज़ को देती हैं। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं पेमेंट इन काइंड। अच्छा, तीसरा जो यहाँ पे कंपोनेंट होता है इसको कहते हैं एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे इस कंपोनेंट को, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Employer contribution Employer contribution to social, to social security, ठीक है, टू सोशल सिक्योरिटी। इसका क्या मतलब होता है बेटा? जो कंपनीज होती है, एक एम्प्लॉय जब एक काम करता है कंपनी में, तो एम्प्लॉयर क्या करता है, उसको कई तरीके की फैसिलिटी देता है, जिसमें से एक फैसिलिटी होती है जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं प्रोविडेंट फंड, पीएफ के नाम से ये जाना जाता है कंपोनेंट, शॉर्ट में पीएफ कहते हैं इसको। क्या होता है ये बेटा पीएफ? होता क्या है, हर महीने जब एम्प्लॉय, एम्प्लॉय को सैलरी मिलती है तो हर महीने उसकी सैलरी में से कुछ पोर्शन कट होके फ्यूचर के लिए सेव होता रहता है। जैसे मान लीजिए मेरी सैलरी बारह हज़ार रुपये है, ठीक है, तो हर महीने मेरी सैलरी में से हज़ार रुपये कट होते रहेंगे और पीएफ अकाउंट में जमा होते रहेंगे। और जब भी मैं जॉब छोड़ूंगा या जॉब के साथ साथ भी निकाल सकते हैं, तो मैं अपने पीएफ अकाउंट से पैसे निकाल सकता हूँ। उसको बेटा ये एक तरीके की क्या है, एक तरीके की सेविंग है। एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय की फ्यूचर के अंदर कोई मिस हैपनिंग हो गई, इमरजेंसी की सिचुएशन में ये बहुत काम आती है बेटा। जैसे अभी जैसे लॉकडाउन चल रहा है तो लोगों का पीएफ का पैसा बहुत ज़्यादा काम आ रहा है अभी ऐसी संकट की स्थिति में, तो ये एक तरीके की सेविंग होती है। ये जो पीएफ जो अकाउंट होता है इसके अंदर क्या होता है, एम्प्लॉय की सैलरी से भी पैसे कटते हैं और एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूशन करता है। दो जनों का कंट्रीब्यूशन होता है इसमें। किस किस का? एक तो होता है एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, इसकी तो सैलरी से कट जाते हैं, ठीक है, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, और एक होता है, एक होता है एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन। दोनों को यहाँ पे क्या करना पड़ता है, दोनों को इस पीएफ अकाउंट के अंदर कंट्रीब्यूशन करना पड़ता है। हर महीने पैसे जो है सेव, अ, इसमें देने पड़ते हैं एम्प्लॉयर को, हर एम्प्लॉय का देना पड़ेगा और एम्प्लॉय की सैलरी से कट जाएगा। तो बेटा अब यहाँ पे चालबाजी समझेंगे बहुत ही ज़्यादा ध्यान से। मुझे थर्ड कंपोनेंट में मैंने क्या लिखा है, मैंने यहाँ लिखा है बेटा एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर लिखा है मैंने यहाँ पे, employer contribution to social security, क्योंकि मैंने आपको क्या बोला, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय का क्या मतलब होता है, मैंने बोला एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को क्या दिया। तो बेटा आपको जो कंट्रीब्यूशन चाहिए वो इसका चाहिए, इसका एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन चाहिए। वो जानबूझ के आपको क्वेश्चन के अंदर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन दे देगा ताकि आप उसके अंदर ऐड कर दो। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, आपको बेटा एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन नहीं चाहिए, आपको एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन चाहिए। यहाँ मैंने एम्प्लॉयर लिखा है।
या तो वो दोनों ही दे देता है, एम्प्लॉय भी दे देगा एम्प्लॉयर भी दे देगा, ताकि आप दोनों जोड़ दो। लेकिन आपको ध्यान रखना है कौन सा चाहिए, एम्प्लॉयर का चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। या मान लो दोनों नहीं दे रखे, एम्प्लॉय वाला दे रखा है, एम्प्लॉयर वाला है ही नहीं, एम्प्लॉय वाला ही दे रखा है बस, तो भाई नहीं लेंगे। एम्प्लॉय वाले का कुछ भी यूज़ नहीं होता, एम्प्लॉयर वाला चाहिए, है तो ठीक और नहीं है तो गोली मारो, जीरो पुट कर देंगे। और लास्ट जो इसका कंपोनेंट होता है, ये बेटा ध्यान रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट जो इसका कंपोनेंट होता है इसको कहते हैं, इसको कहते हैं pension on retirement. Pension on retirement का क्या मतलब होता है बेटा? वो बंदा ज-, अ, वो बंदा जिसने अपनी सर्विस दी है, जब वो रिटायर हो जाता है 55-60 साल की उम्र में, फिर उसकी ऑर्गेनाइजेशन हर महीने क्या करती है, उसकी सर्विस के बदले में पेंशन देती है। बेटा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि भाई पेंशन ऑन रिटायरमेंट तो ऐड होती है, ठीक है, लेकिन मैंने आपको बताया था एक, ए, ट्रांसफ़र इनकम में बताया था सीनियर सिटीज़न की पेंशन, वो तो ऐड नहीं होती। तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है, एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है कि भाई ऐसा जो है क्यों होता है। एक मिनट रुकेंगे ज़रा। जो इतने सालों तक जो उसने सर्विस दी, उस सर्विस के बदले में पेंशन मिल रही है, फ्री में नहीं मिल रही। इतने सालों तक बंदे ने, इतने सालों तक बंदे ने काम किया तब जाके मिल रही है, तो ये उसकी सर्विस के बदले में मिल रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है। तो ये वन साइडेड की पेमेंट नहीं है बेटा, ठीक है, ये इसकी फैक्टर सर्विसेज के बदले में मिल रही है, इसलिए इसको ऐड करेंगे। ये ट्रांसफ़र, ये ट्रांसफ़र इनकम जो है नहीं कहलाती है। तो अगर आपको, अगर आपको, आ, क्या कहते हैं, अगर आपको बेटा, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय अगर आपको गिवन नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको चार चीज़ों को जोड़ देना है, wages and salary, payment in kind, employer contribution, और एम्प्लॉयर का लेना है, एम्प्लॉय का नहीं। बार बार बोल रहा हूँ चिल्ला चिल्ला के, अगर एम्प्लॉय का दे रखा है उसको इग्नोर मारेंगे टोटली। और लास्ट है पेंशन ऑन रिटायरमेंट, जितनी दे रखी हो, जितनी दे रखी हो उतनी चीज़ें जोड़ देंगे। दो दे रखी हैं दो जोड़ देंगे, तीन दे रखे हैं तीन जोड़ देंगे, एक दे रखा है एक जोड़ देंगे, जितनी दे रखी है उतनी जोड़ देंगे बेटा, ठीक है। जो नहीं दे रखा उसको जीरो पुट कर लेंगे। आप समझिए बेटा चालबाजियाँ। अब वो क्या करता है, अब वो आपके साथ चालबाजी चलेगा। क्या अब वो बेटा आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय भी दे देगा, ठीक है। और इसके ये मैंने चार कंपोनेंट बताए हैं, इस चार कंपोनेंट में से वेजेस एंड सैलरी भी दे देगा, या ये भी दे देगा एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, ये भी दे दिया कंपनसेशन, और इन चारों में से, इन चारों में से कोई भी एक कंपोनेंट और दे देगा, दो भी दे सकता है, तीन भी दे सकता है, ठीक है। तो क्या करेंगे ऐसी सिचुएशन में, क्या सीखा हमने पिछले वाले मेथड के अंदर कि भाई जो मुद्दा मेरे को चाहिए, मेरे को सीधा दिख तो रहा है, मेरे को कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय चाहिए, तो मेरे को क्वेश्चन में कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय दे रखा है, तो अगर कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय का कोई भी कंपोनेंट अगर दे रखा है तो कंपोनेंट को नहीं लेंगे, वो तो उसने जानबूझ के दे रखा है ताकि आप, आपको ये पढ़ाया गया है कि कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय के ये कंपोनेंट होते हैं, wages and salary, employer contribution, pension और रिटायरमेंट, ताकि आप उसमें ऐड कर दो और आपका गलत हो जाए। अरे मेरे भाई, ये जो चारों कंपोनेंट है ये तो ऑलरेडी उसमें जुड़े हुए हैं ना कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय के अंदर, तो आप क्यों दोबारा उसके अंदर उसको जोड़ रहे हो। तो आपको ये ध्यान रखना है, दूसरी चालबाजी, पहली तो ये ध्यान रखनी है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का चक्कर, और दूसरा आपको ये ध्यान रखना है कि अगर ये भी दे दे और एक घटा इसका कोई कंपोनेंट भी दे दे तो कंपोनेंट को नहीं लेंगे, क्योंकि जो आपको चाहिए वो आपको पास है, तो बस बात खत्म, that's it. अच्छा, अब आती है दूसरे कंपोनेंट की बात। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय का मतलब मैंने आपको बता दिया कि भाई एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को क्या-क्या देता है, उसको कहते हैं कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। अब हम बात करते हैं बेटा ऑपरेटिंग सरप्लस क्या होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस क्या होता है, और अगर ये आपको ना दे रखा हो तो ऑपरेटिंग सरप्लस को किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। तो हम बात करते हैं अब सेकंड कंपोनेंट की। इस सेकंड कंपोनेंट का नाम है ऑपरेटिंग सरप्लस। देखिए ऑपरेटिंग सरप्लस का मतलब होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस का मतलब होता है एसेट और एसेट और जो भी आपकी इंडस्ट्री है, एसेट और इंडस्ट्री, इससे होने वाली एसेट और इंडस्ट्री से होने वाली इनकम, एसेट और इंडस्ट्री से होने वाली इनकम या बिजनेस से, एंटरप्रेन्योरशिप कुछ भी लिख सकते हो, उससे होने वाली जो इनकम है वो क्या कहलाती है, वो ऑपरेटिंग सरप्लस कहलाती है बेटा। अगर आपको ऑपरेटिंग सरप्लस गिवन नहीं है तो इसके जो हैं, इसके जो हैं अपने कंपोनेंट होते हैं, आपको क्या करना है, इन सभी कंपोनेंट्स को ऐड कर देना है, तो आपके पास ऑपरेटिंग सरप्लस आ जाएगा। First one is rent, second one is interest, third one is profit and last one is royalty. One by one समझेंगे, वन बाय वन समझेंगे कौन सी चीज़ क्या होती है। रेंट बताने की कोई वो नहीं है भाई, कोई प्रॉपर्टी है उस रेंट पर दी, किराया आ रहा है तो वो क्या कहलाता है, रेंट कहलाता है। इंटरेस्ट, पैसा दिया किसी को बदले में ब्याज आ रहा है, इंटरेस्ट कहलाता है। प्रॉफिट, जो भी कंपनीज वगैरह हैं, जो भी रिवेन्यू जब ज़्यादा हो जाता है एक्सपेंस से, तो जो भी इनकम जनरेट होती है प्रॉफिट कहलाती है। रॉयल्टी क्या होती है, रॉयल्टी में कंफ्यूजन होती है बच्चों को। रॉयल्टी क्या होती है, रॉयल्टी का मतलब होता है जिस भी चीज़ पे बेटा आपका राइट है, जिस भी चीज़ पे आपका राइट है तो आ, और कोई दूसरा बंदा चाहता है उस चीज़ को यूज़ करना, कॉपीराइट या पेटेंट कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। आप पे आप आपके पास जिस भी चीज़ का राइट है, आपका आपके पास उसका पेटेंट है, आपके पास उसका कॉपीराइट है, ठीक है, और कोई दूसरा बंदा उसको यूज़ करना चाहता है तो बिना आपकी परमिशन के वो उस चीज़ को यूज़ नहीं कर सकता, क्योंकि आपने उसका पेटेंट कॉपीराइट करा रखा है। तो वो आपको, लेकिन वो उसको यूज़ करना चाहता है तो वो आपसे बात करके आपको कुछ कमीशन दे देगा उस चीज़ के बदले में, और वो उस चीज़ को यूज़ कर लेगा जो कि आपने की है, आपकी इनोवेशन है, वो आपका आइडिया था, तो वो आपकी इनोवेशन, आपके आइडिया या आपकी किसी भी चीज़ को वो यूज़ करना चाहता है और उसके बदले में आपको जो कमीशन पे कर रहा है, इट्स कॉल्ड रॉयल्टी, ठीक है। तो आपके पास जो भी राइट है, ठीक है, या जिस भी चीज़ का आपके पास पेटेंट है, कॉपीराइट है, जिस भी चीज़ का, ठीक है, तो तो कोई कोई अनदर पर्सन क्या कर रहा है, उसको यूज़ करना चाह रहा है, और यूज़ करने के बदले में वो क्या कर रहा है, वो जो है कुछ कमीशन पे कर रहा है, वो जो कमीशन पे कर रहा है उसी कमीशन को रॉयल्टी कहते हैं बेटा। अच्छा, तो जब ऑपरेटिंग सरप्लस मेरे को गिवन नहीं होगा तो मेरे को ये चार कंपोनेंट गिवन होंगे, रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट और रॉयल्टी। बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे बेटा, I am giving you lot of information, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, गलत हो जाता है इसके अंदर। यहाँ पे क्या होगा, अब वो आपके साथ चालबाजी चलेगा, क्या वो आपको ऑपरेटिंग सरप्लस भी दे देगा, ठीक है, और मैंने बोला मैंने बोला कि मैंने बोला कि इन चारों को कब जोड़ना है, जब ऑपरेटिंग सरप्लस गिवन ना हो तब तो जोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन अब वो आपके साथ चालबाजी क्या चलेगा, वो आपको ऑपरेटिंग सरप्लस भी दे देगा और इन चारों कंपोनेंट में से कोई भी कंपोनेंट दे देगा। मान लो रेंट दे दिया, इंटरेस्ट दे दिया, प्रॉफिट दे दिया, कुछ भी दे देगा, इसके चार है ना, कोई सा भी कंपोनेंट दे देगा, दो तीन कुछ भी दे सकता है बेटा, चार भी दे सकता है, कुछ भी दे दे। तो भाई अपना अपनी बात पे अड़े रहना है कि जो मुझे चाहिए, मेरा मुद्दा है ऑपरेटिंग सरप्लस, मेरे को वो क्वेश्चन में दिख गया, बस बात खत्म। अब उसने चाहे रेंट दे दे, चाहे इंटरेस्ट दे दे, चाहे प्रॉफिट दे दे, चाहे रॉयल्टी दे दे, मेरे को उसको देखना ही नहीं है। कुछ भी दे दे, कितना भी दे दे, मेरे को जो चीज़ चाहिए मेरे को क्वेश्चन में दिख गई है और मैं अब सारी चीज़ों को इग्नोर करूँगा। अगर ऑपरेटिंग सरप्लस गिवन है तो उसके किसी भी कंपोनेंट को ऐड नहीं करेंगे, because वो कंपोनेंट तो ऑलरेडी उसमें ऐड है ना भाई। ये अगर मैं दोबारा जोड़ दूंगा तो गलत हो जाएगा मेरा क्वेश्चन, डबल डबल ऐड हो जाएंगे। तो अगर ये भी गिवन है और उसका कोई कंपोनेंट भी गिवन है तो कंपोनेंट को नहीं लेंगे। तीनों मेथड में एक ही मुद्दा लगेगा कि अगर आपको जो चीज़ चाहिए वो आपको गिवन है और आपको उसका कंपोनेंट भी गिवन है तो भाई उसको, उसको नहीं लेते। एक ही बात पे आपको डटे रहना है। अच्छा, अब यहाँ पे ये जो, हाँ जी बताइए क्या कह रहे हैं
इसको नहीं इसको नहीं लेते।
भाई? मैं ये कह रहा हूँ अगर ऑपरेटिंग सरप्लस भी गिवन है और रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट और रॉयल्टी, इन चारों में से अगर कोई भी कंपोनेंट गिवन है, ऑपरेटिंग सरप्लस भी गिवन है और ऑपरेटिंग सरप्लस का कोई भी कंपोनेंट गिवन है, इसके चार कंपोनेंट है, रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट और रॉयल्टी। अगर आपको ये भी गिवन है ऑपरेटिंग सरप्लस और उसका कंपोनेंट भी गिवन है,
ऑपरेटिंग सरप्लस ही लेंगे।
हाँ, तो ऑपरेटिंग सरप्लस को ही पुट करेंगे। जो मुझे चाहिए वो मुझे दिख गया, बाकी सब भाड़ में जाए और मुझे कुछ नहीं चाहिए। अच्छा, अब ये जो <laughs> ये जो प्रॉफिट है, कभी कभार क्या होता है जब बेटा क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ होता है तो आपको प्रॉफिट ना सीधा नहीं दिया होता। तो जब प्रॉफिट सीधा नहीं दिया होता तो प्रॉफिट के अपने तीन कंपोनेंट होते हैं बेटा। प्रॉफिट क्या होता है, जो भी कंपनीज वगैरह हैं वो जितना भी प्रॉफिट अर्न कर रही हैं उसके अपने तीन कंपोनेंट होता है, वो तीन जगह जाता है बेटा। टोटल प्रॉफिट जो है, जितना भी प्रॉफिट होता है कंपनी के अंदर, वो टोटल तीन जगह जाता है बेटा। कहाँ कहाँ जाता है? सबसे पहले तो जो कंपनीज के अंदर शेयर होल्डर होते हैं उन शेयर होल्डर को क्या देती है कंपनी प्रॉफिट में से? डिविडेंड देती है बेटा। इसको डिविडेंड को जो है, डिविडेंड को जो है, डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट इसके नाम से भी इसको जो है जाना जाता है। भाई प्रॉफिट में से ही तो डिविडेंड देती है अपने शेयर होल्डर को, ये होता है बेटा सबसे पहला। अच्छा, दूसरा जो है, दूसरा जो है इसको कहते हैं, इसको कहते हैं बेटा, दूसरा सरकार के पास जाता है एज अ टैक्स, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम जो है कॉरपोरेट टैक्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। या आप इसको जो है कॉरपोरेट टैक्स भी कह सकते हो, या आप इसको जो है कॉरपोरेट कॉरपोरेट प्रॉफिट टैक्स, ये भी कह सकते हो बेटा। तो भाई अगर प्रॉफिट होता है तो गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ता है, और अगर नहीं होता तो नहीं देना पड़ता। तो प्रॉफिट का एक पोर्शन जाता है शेयर होल्डर को एज अ डिविडेंड, प्रॉफिट का एक पोर्शन जाता है सरकार को एज अ टैक्स, और प्रॉफिट का एक पोर्शन जो है, प्रॉफिट का एक पोर्शन जो है कंपनी अपने पास रखती है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं undistributed, undistributed profit, undistributed profit, या आप इसको जो है, आप इसको जो है रिटेन अर्निंग के नाम से भी जान सकते हो। मतलब कंपनी क्या करती है, प्रॉफिट का वो पोर्शन जो कंपनी ने अपने शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करा, फ्यूचर के लिए सेव करके रख लिया, उसको जो है अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट या रिटेन अर्निंग के नाम से जानते हैं। तो वो भी प्रॉफिट का ही पार्ट है बेटा। प्रॉफिट बस उसको, उसको शेयर होल्डर को बांटा नहीं, अलग रख दिया, इसलिए उसको अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट जो है कहते हैं। अच्छा, तो बेटा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, सारा ध्यान यही होना चाहिए। अगर मेरे को प्रॉफिट गिवन नहीं है, ध्यान से सुनेंगे क्या कह रहा हूँ, अगर मेरे को प्रॉफिट गिवन नहीं है तो आपको इसमें से जितनी भी चीज़ें गिवन होंगी आपको क्या करना है, इन तीनों को जोड़ देना है। तीन दे रखी है तीन जोड़ देंगे, दो दे रखी है दो जोड़ देंगे, एक दे रखा है एक ही ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर प्रॉफिट गिवन नहीं है तो ये हरकत करेंगे, ठीक है। प्रॉफिट के अपने तीन कंपोनेंट होते हैं। If profit is not given then आपको क्या करना है, dividend, corporate tax and corporate tax and undistributed profit, आपको जो है, आपको जो है इसको जो है आपको ऐड कर देना है। तो आपके पास क्या निकल के आ जाएगा, आपके पास जो है निकल कर आ जाएगा, आपके पास जो है निकल कर आ जाएगा, आ, क्या कहते हैं ये प्रॉफिट निकल के आ जाएगा। इसका बेटा एक और नाम है, आ, आपको ध्यान रखना है क्योंकि एग्जाम में ना कुछ भी लिख कर आ जाता है न्यूमेरिकल में, इसको कॉर्पोरेट सेविंग भी कहते हैं, ठीक है। तीनों नाम आपको ध्यान रखने हैं, undistributed profit, retain earning, corporate saving. इसके दो नाम है बेटा और इसके भी दो नाम है, सबके नाम याद रखने हैं क्योंकि न्यूमेरिकल में कुछ भी लिख कर आ जाता है, खासकर ये अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट और कॉर्पोरेट सेविंग। तो अच्छा, अब वो क्या करता है, अब वो आपके साथ चलेगा चाल। क्या मैंने क्या बोला कि भाई अगर प्रॉफिट गिवन नहीं है तो आपको ये तीनों में से जितने भी कंपोनेंट दे रखे होंगे उनको जोड़ देना, आंसर आ जाएगा। लेकिन अब वो आपके साथ चाल क्या चलता है, वो आपको प्रॉफिट भी दे देगा और वो आपको प्रॉफिट के ये तीन कंपोनेंट बताए हैं इसमें से कोई सा भी दे देगा। मान लो ये दे देगा, ये दे देगा, या तीनों ही दे देगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब मैं क्या करूं, फिर वही बात, भाई अपनी बात पे डटे रहना है। मेरे को क्या चाहिए, मेरे को प्रॉफिट चाहिए था, मेरे को प्रॉफिट दिख गया न्यूमेरिकल के अंदर, मेरे को प्रॉफिट दिख गया, तो एक बारी अगर मेरे को प्रॉफिट दिख गया मैं बाकी किसी भी कंपोनेंट को नहीं लूँगा, क्योंकि जैसे ये भी दे देगा वो और ये भी दे देगा, ये डिविडेंड भी दे देगा या अनडिस्ट्रीब्यूट डिविडेंड दे दिया मान लो, तो भाई मैं डिविडेंड को नहीं लूँगा, क्योंकि डिविडेंड तो ऑलरेडी प्रॉफिट का कंपोनेंट होता है, वो तो ऑलरेडी उसके अंदर जो है, वो तो ऑलरेडी उसके अंदर जो है जुड़ा हुआ होगा, अगर मैंने दोबारा जोड़ दिया तो गलत हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखनी है ये सारी छोटी-छोटी बातें। और एक ही बात है, वही मेथड वन में भी लगेगी, वही मेथड टू में भी लगेगी, और वही मेथड जो है वही मेथड थ्री के अंदर जो है वही मेथड थ्री के अंदर भी लगेगी। एक बात पे डटे रहना, जो मुझे चाहिए वो मुझे दिख गया तो भाई मैं नहीं लूँगा, भाड़ में जाए सब, खत्म बात। ये है ऑपरेटिंग सरप्लस। अच्छा, अब आते हैं तीसरा कंपोनेंट इसका। तीसरा जो कंपोनेंट है वो है mixed income, mixed income of self employed. अगर मेरे को ये ना गिवन हो तो मैं क्या करूँगा? पहली बात तो ये होता क्या है पहले तो ये समझिए, क्योंकि वन मार्क में ये जो है, वन मार्क में ये कई बारी जो है एग्जाम में पूछा जाता है कि मिक्स्ड इनकम बताइए क्या होती है, और ये बच्चों को समझ में नहीं आता। मिक्स्ड इनकम का मतलब ये है, जैसे मान लीजिए बेटा सोल प्रोप्राइटर है, सोल प्रोप्राइटर आपको पता है कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ा था, एक अकेले बंदे का जो बिजनेस होता है वो सोल प्रोप्राइटर है, ठीक है। अब मान लो उसकी एक शॉप है, ठीक है, पहले उसने एक दुकान लगाई, ठीक है, ये लैंड है, ठीक है, पैसा भी इसने लगाया, कैपिटल है, काम भी बेटा खुद ही करता है वो, ठीक है, तो आ, क्या कहते हैं, लेबर जो है वो खुद है, ठीक है, लैंड भी बेटा उसी की है, मान लो उसी की शॉप है ये, ज़मीन भी उसी की थी, ठीक है, या मान लो किराए पे ली है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पैसा भी उसी का ही लगता है बेटा, लेबर भी वो काम भी खुद ही करता है दुकान के अंदर, और वही बेटा एंटरप्रेन्योर भी है उस दुकान का, ठीक है। तो अब देखिए लैंड के बदले में जो रेंट, मान लो अगर उसकी होती दुकान तो रेंट भी बेटा उसी को ही मिलेगा, किसी को देना नहीं है। पैसा जो उसने लगाया है उसके बदले में इंटरेस्ट, लेबर के बदले में जाती है वेजेस, एंड जो इंटरप्रेन्योर को मिलता है वो मिलता है प्रॉफिट, ठीक है। जो ये दुकान चला रहा है, ये दुकान चलाने से मान लो एक महीने के अंदर अंदर इस बंदे ने पचास हज़ार रुपये कमा लिए, पचास हज़ार रुपये कमा लिए एक महीने के अंदर अंदर। तो बेटा इसमें क्या होता है, इस पचास हज़ार में से मैं ये पता ही नहीं कर सकता कि ये जो बंदा था सोल प्रोपराइटर, इस पचास हज़ार में से इसकी रेंट की इनकम कितनी है, इसकी इंटरेस्ट की इनकम कितनी है, इसकी वेजेस की इनकम कितनी है और इसकी प्रॉफिट इसका कितना है, ये मैं पता नहीं कर सकता। भाई दुकान इसकी थी, कैपिटल भी इसी ने लगाई, काम भी इसने खुद किया, एंटरप्रेन्योर भी यही है, ज़मीन भी इसकी है, तो कितनी ये पचास हज़ार में से कितना पोर्शन रेंट का है, कितना पोर्शन इंटरेस्ट का है, कितना पोर्शन वेजेस का है और कितना पोर्शन प्रॉफिट का है, इसको कैलकुलेट करना बहुत ही ज़्यादा टफ काम है। That's why it's called mixed income of self employed. Like मैंने एक एग्जांपल आपको बताया, जैसे सोल प्रोपराइटर जो होते हैं उनकी खुद की दुकान होती है, खुद के फैक्टर्स होते हैं, खुद के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं और खुद उनके बदले में जो रिटर्न मिलते हैं वो भी उसी को ही मिलते हैं। तो जो भी इनकम होती है उसमें से रेंट की कितनी है, इंटरेस्ट की कितनी है, वेजेस की कितनी है, प्रॉफिट की कितनी है, इसको आप कैलकुलेट नहीं कर सकते, इसलिए बेटा ये मिक्स्ड इनकम कहलाती है। अच्छा, ये बेटा इसके दो ही केस हैं, या तो गिवन होगी या नहीं होगी, ठीक है। अगर गिवन है तो भाई पुट कर देंगे, ठीक है, और अगर गिवन नहीं है तो भाई इसका कोई कंपोनेंट नहीं होता। अगर not given है तो भाई जीरो पुट कर देंगे, बात ख़त्म। नहीं है तो जीरो है तो पुट कर देंगे जो भी दे रखी है, इसका अपना कोई भी कंपोनेंट नहीं होता। इस तरीके से हम तीनों कंपोनेंट को फाइंड आउट कर सकते हैं। मैंने आपको बताया कि भाई अगर मेरे को income method से क्वेश्चन को करना है तो मेरे को भाई N D P at F C को निकालना पड़ेगा। N D P at F C कैसे निकलेगा? N D P at F C निकलता है, तीन कंपोनेंट चाहिए, सीधा दे रखे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दे रखे तो बहुत बुरी बात है, फिर हमको जो है उसको कैलकुलेट करना पड़ेगा। पहला कंपोनेंट है कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, दूसरा है ऑपरेटिंग सरप्लस, तीसरा है mixed income of self employed. तीनों मैंने आपको बताया क्या होते हैं। अगर ये ना दे रखा हो तो क्या करना है, ये ना दे रखा हो तो क्या करना है, और ये ना दे रखे हो तो क्या करना है। तो हम क्या करेंगे, तीनों कंपोनेंट कैसे निकालने हैं, कैसे फाइंड आउट करने हैं, वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो मान लीजिए, मान लीजिए मेरे पास N D P at F C मैंने निकाला, N D P at F C मैंने निकाला तीनों कंपोनेंट से। मान लो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय 500 है, ठीक है, ये आपका 1000 है और ये आपका 500 है, ठीक है, तीनों निकाल लिया मैंने। और मेरा जो कितना आ गया, मेरा जो आ गया वो आ गया 2000 रुपये। उसके बाद एक बारी आपके पास बेटा N D P at F C आ गया, एक बारी आपके पास N D P at F C आ गया, आपका जो टूल था वो आपके पास आ चुका है। अब आप इस टूल की मदद से कुछ भी निकाल सकते हैं। कैसे कुछ भी निकाल सकते हैं? जैसे कि वो आपसे कहता है कि national income निकाल भाई, उसने आपसे बोला कि भाई national income निकाल income method से। तो भाई national income को क्या कहते हैं, national income मुझे निकालनी है। तो national income अगर मुझे निकालनी है, it means मेरे को जो है N N P at F C, N N P at F C को जो है मेरे को फाइंड करना है। और मेरे पास क्या है, अब मेरे पास जो टूल है, मेरे पास जो है N D P at F C है, ये मेरे पास टूल है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा अब कन्वर्जन। कैसे करते हैं कन्वर्जन? मुझे नेट चाहिए, मेरे पास नेट है, तो भाई ये तो ठीक है, अगर गलत होता तो कन्वर्ट करते, भाई मुझे नेट चाहिए, मेरे पास जो चीज़ है वो नेट पे ही है, तो ये बिल्कुल ठीक है। मुझे एनपी चाहिए और मेरे पास डीपी है, तो एनपी का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है डीपी प्लस एनएफआईए। मेरे को एफसी चाहिए और मेरे पास एफसी है, तो ये तो ठीक है, जो ठीक होता है उसको नहीं चेंज करते। It means मेरे पास ये जो 2000 आया है, आ, आ, मेरे को क्या करना है, मेरे को केवल इसके अंदर एनएफआईए जोड़ देना है बस, और आंसर आ जाएगा। मान लो एनएफआईए, एनएफआईए मान लो 3000 है, तो मेरा, मेरी national income कितनी आ जाएगी, मेरी national income जो है वो आ जाएगी मेरी 5000 रुपये। केवल एनएफआईए जोड़ देंगे, national income आ जाएगी। या मान लो कुछ और मेरे को फाइंड आउट करना है, मान लो मेरे को फाइंड आउट करना है जीएनपी एट एमपी, ये फाइंड आउट करना है मेरे को, ठीक है। और मेरे उसने बोला भाई जीएनपी एट एमपी निकाल, और मेरे पास क्या है, मेरे पास जो है एनडीपी एट एफसी है। तो अब किस तरीके से कन्वर्जन होगी, अब देखेंगे बहुत ही ज़्यादा ध्यान से। इसकी कन्वर्जन किस तरीके से होगी, मुझे ग्रॉस चाहिए और मेरे पास नेट है। लेफ्ट साइड का मतलब क्या होता है, लेफ्ट साइड का मतलब होता है वो आपको चाहिए, ठीक है। तो भाई मुझे तो ग्रॉस चाहिए और मेरे पास नेट है, तो ग्रॉस का फॉर्मूला क्या होता है, ग्रॉस का फॉर्मूला होता है नेट प्लस डेप्ट, ये होता है ग्रॉस का फॉर्मूला। मेरे को, मेरे को नेशनल प्रोडक्ट चाहिए एनपी और मेरे पास डीपी है, तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, एनपी का जो फॉर्मूला होता है ये होता है डीपी प्लस एनएफआईए, ये जोड़ देंगे। अच्छा, मेरे को चाहिए एमपी और मेरे पास है एफसी, तो फिर क्या करेंगे, तीसरा फॉर्मूला क्या बताया था, एमपी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एफसी प्लस एनआईटी। एन ये तीनों जोड़ दूंगा, जैसे ये मान लो मेरी ये फिगर है 2000, ठीक है, मान लो ये इसकी फिगर दे रखी है 500, ये दे रखी है 1000 और ये दे रखी है मान लो 300, सबको पुट कर देंगे तो आंसर जो है आपका आ जाएगा 3800 रुपये। इस तरीके से एक बारी आपके पास एक बारी आपके पास एनडीपी एट एफसी आ गया, जो भी आपका टूल है उसने income method से कुछ भी निकालने के लिए बोला है, कुछ भी आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। मान लो वो कह रहा है भाई भाई एनडीपी एट एमपी निकाल, तो फिर मैं क्या करूँगा? या मान लीजिए हाँ एनडीपी, मान लीजिए वो आपसे कह रहा है <clears throat> चलो एनडीपी समझते हैं पहले, एनडीपी एट एमपी निकाल, उसने ये बोला, तो भाई मेरे पास क्या है, मेरे पास एनडीपी एट एफसी है, केवल एनआईटी को जोड़ दूंगा, केवल एनआईटी को जोड़ दूंगा, आ जाएगा आंसर। या मान लो वो कह रहा है, वो कह रहा है जीडीपी, जीडीपी एट एमपी निकाल, तो फिर मैं क्या करूँगा, और मेरे पास क्या है, मेरे पास एनडीपी एट एफसी है, तो ऐसी सी मेरे पास ग्रॉस है, मेरे पास ग्रॉस है, सॉरी मेरे को ग्रॉस चाहिए, मेरे पास नेट है, तो मैं क्या करूँगा, डेप्रिसिएशन को प्लस कर दूंगा। मेरे पास डी, मेरे को डीपी चाहिए और डीपी, डीपी, डीपी ठीक है, और एमपी प्लस एनआईटी। तो जो कन्वर्जन होती है वो उसी बेसिक फॉर्मूले की हेल्प से होती है, ठीक है। आपको बस क्या करना है, आपको बस भाई एनडीपी एट एफसी निकाल देना है। कन्वर्जन जो हमने फर्स्ट मेथड के अंदर सीखी है वही सेकंड में यूज़ होगी, वही थर्ड में यूज़ होगी, वही दस फॉर्मूले बार बार यूज़ होते रहेंगे कन्वर्जन के लिए। और हम अब एक बार अपना टूल निकालेंगे, उसके बाद कुछ भी बोला उसने वो और निकल जाता है। लेकिन जो ऊपर मैंने आपको चीज़ें बताई है, मिक्स्ड इनकम क्या होती है, क्या दे रखी है ठीक, नहीं दे रखी ठीक, ऑपरेटिंग सरप्लस क्या होता है, कैसे निकलेगा, कैसे के कंपोनेंट होते हैं, जब कब कंपोनेंट लेना है, कब कंपोनेंट नहीं लेना, प्रॉफिट क्या होता है, कैसे निकलता है, कब प्रॉफिट को लेना है, कब कंपोनेंट को लेना है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय क्या होता है, इसके क्या कंपोनेंट होते हैं, कब कंपोनेंट को लेते हैं, कब कंपोनेंट को नहीं लेते, कब एम्प्लॉय का एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन नहीं लेते, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन लेते हैं। ये सारी चीज़ें जब आपको याद होंगी तब जाके आपका एनडीपी एट एफसी आएगा और उसके बाद हम किसी को भी कन्वर्ट कर सकते हैं जो भी उसने पूछा है income method से। ये है आपका पूरा का पूरा income method. I hope आपको जो है बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम कल जो है इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं कि आखिर किस तरीके से income method पे किस किस टाइप के न्यूमेरिकल क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।